मैं राव राम किसान बाइओ स्वागत है आपका मेरी और एक नए वीडियो में किसान मायो यह देखिये मेरे रोटबेटर में काली मिट्टी चिपक गई हैर जिससे रोटबेटर बहुत जाम चल रहा है इसी वज़े से ट्रेक्टर पर लोड भी पढ़ रहा है किसान भाई हो जिससे ट्रेक्टर ज्यादा तेल उठा रहा है मैं इसको साप कर रहा हूं जिस किसान के पास ट्रेक्टर और रोटर बेटर है उनके लिए वीडियो बहुत महत्पूर होने वाली है बेडियो में लार्च तक बने रहें किसान भाई हो इसको बराबर साप करते रहें किसान भाई हो क्योंकि काली मिट्टी चिपक जाती है जुताई करते समय इसको साप करने के लिए अब दे सकते हैं मेरे पास चार सूत का सीका है जिसको सरीय बोलते हैं लिंटर भी डलता है किसान भाई होएं लुहार को दे कर बनवाना पड़ता है आगे नुक्विलर टाइप करवा लें जिससे मिट्टी बड़ी आसानी से निकल जाता है और दोनों साइड की बेरिंग को अच्छे तरह से साप करके रखें किसान भाई हो इससे आपके रोटर बेटर में ज्यादा मेंटिनेंस भी नहीं आएगा और आपका रोटर बेटर भी फिरी चलेगा जो छूरी के बीच में काली मिट्टी चपक जाती है आप उसको भी छुड़ा सकते हैं इसी सीके की मदश से किसान भाई हो मैं पर रोटर बेटर में मिट्टी चुड़ा रहा था मैं सोचा आपके साथ एग वीडियो सेर कर दूँ आप देख सकते हैं मेरे रोटर बेटर बिल्कुल फिरी हो गया है जाम नहीं चल रहा है किसान बाईयों आप देख सकते हैं मैं दोनों साइड का बैरिंग साफ कर दिया हूं अच्छी तरह और उपर के मिठ्थी भी छुड़ा दिया हूं ऐसे वीडियो देखने के लिए हमाई चैनल को सब्स्ट्राइब करें और वीडियो को लाइक करें अगली वीडियो फिर मिलेगें तब तक के लिए नमस करें